Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, petrol engine और diesel engine से जुड़ा हुआ एक इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि अगर कभी गलती से petrol engine वाली गाड़ी में diesel को डाल दिया जाए या diesel engine वाली गाड़ी में petrol को डाल दिया जाए तो उससे इंजन को क्या-क्या नुकसान होगा और कभी अगर गलती से ऐसा हो जाए तो उस वक्त हमें क्या करना चाहिए, तो यही मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं बेसिक के साथ। तो देखिए, जो petrol engine होता है और जो diesel engine होता है, इन दोनों ही इंजन के वर्किंग का प्रोसेस जो होता है, जो काम करने का तरीका होता है, वो बिल्कुल अलग होता है। क्योंकि petrol engine में क्या होता है कि इंजन के सिलेंडर के अंदर में air और फ्यूल यानी कि हवा और जो petrol है वो मिक्स होके इसके अंदर में आता है और कंप्रेशन स्ट्रोक के टाइम पे जो पिस्टन देख रहे हो आप, इसके द्वारा जो air और जो petrol है इसका जो वेपराइज्ड mixture है उसे कंप्रेस किया जाता है और फिर स्पार्क प्लग के स्पार्क निकलने के वजह से, स्पार्क प्लग यहाँ पे देख रहे हो, इसके वजह से फिर जो हमारा फ्यूल है वो बर्न होता है, इंजन पावर प्रोड्यूस करता है। लेकिन diesel engine में बिल्कुल ऐसा नहीं होता है, क्योंकि diesel engine में इंजन के सिलेंडर के अंदर में सिर्फ और सिर्फ air यानी कि हवा आता है और कंप्रेशन स्ट्रोक के टाइम पे सिर्फ जो हमारा पिस्टन है वो सिर्फ air को कंप्रेस करता है और उसके बाद जो फ्यूल इंजेक्टर है वो फ्यूल यानी कि diesel को diesel engine के सिलेंडर के अंदर में स्प्रे करता है और फिर तब जाके उस diesel का, उस फ्यूल का बर्निंग होता है। तो ये दोनों प्रोसेस बिल्कुल अलग है। अब सबसे पहले हम लोग कंडीशन वन पे आते हैं कि अगर diesel गाड़ी है, diesel engine है और हमने वहां पे petrol को डाल दिया तो क्या होगा। तो मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले जो कंबशन है यानी कि diesel engine के सिलेंडर के अंदर में जो petrol का जलना होगा वो कंबशन प्रोसेस जो है वो एबनॉर्मल होगा। अब एबनॉर्मल इसलिए होगा क्योंकि जो diesel फ्यूल होता है वो लेस वोलेटाइल होता है, कम वोलेटाइल होता है और petrol जो है वो ज़्यादा वोलेटाइल होता है। अब सबसे पहले मैं आपको वोलेटिलिटी समझाता हूँ क्या होता है। तो आसान लफ्जों में क्या है तो वोलेटिलिटी जो वोलेटाइल है उसका मतलब ये होता है कि जो कोई भी फ्यूल है वो कितना जल्दी वेपोराइज हो सकता है। और मैं आपको बताऊं कि जो petrol है वो ज़्यादा जल्दी वेपोराइज हो जाता है, वाष्प में बदल जाता है। diesel का जो वेपोराइजेशन है, जो वोलेटिलिटी है वो कम होता है, उसको टाइम लगता है। अब अगर गलती से diesel के इंजन के सिलेंडर के अंदर में जब petrol आ जाएगा और जो हमारा air है कंप्रेशन स्ट्रोक के टाइम पे वो जब ज़्यादा बहुत ज़्यादा कंप्रेस हो जाएगा तो होने वाला ये है कि मैं आपको समझाता हूँ कंडीशन सिचुएशन क्या होगा। देखिए, ये जो हमारा पिस्टन है वो कुछ इस तरह से इंजन के सिलेंडर के अंदर में आता है। अब कंप्रेशन स्ट्रोक के टाइम पे जो पिस्टन है वो नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है और diesel engine के सिलेंडर के अंदर में air हवा को कंप्रेस कर रहा है। उसी दौरान जब हमारा petrol, जो हमारा फ्यूल इंजेक्टर के द्वारा डीजल के जगह petrol आएगा इस सिलेंडर के अंदर में, तो क्या होगा, चूंकि वोलेटिलिटी जो है उसका ज़्यादा होता है, वो ज़्यादा जल्दी वाष्प में बदल जाता है, तो इस पिस्टन के टॉप डेड सेंटर पहुंचने से पहले ही वो जो हमारा petrol है वो जल जाएगा, उसका बर्निंग हो जाएगा और इस वजह से जो प्रेशर वेव जनरेट होगा वो इस पिस्टन को नीचे की तरफ धकेलेगा। अब ऑलरेडी पिस्टन का मूवमेंट ऊपर की तरफ है, क्योंकि जब तक पिस्टन टॉप डेड सेंटर में नहीं पहुंचेगा उसके बाद ही वो नीचे आता है। अब एक तरफ इसका जो मूवमेंट है वो ऊपर की तरफ है और जो फ्यूल है, जो petrol है वो जल गया, वो उसे नीचे की तरफ धकेल रहा है। इस वजह से क्या होगा कि जो हमारा पिस्टन है, पहली बात तो वो डैमेज हो सकता है, कनेक्टिंग रॉड डैमेज हो सकता है, जो क्रैंक शाफ्ट है वो भी डैमेज हो सकता है। मैं आपको बताऊं कि अगर ज़्यादा एडवर्स सिचुएशन हो जाए तो इंजन का ओवरऑलिंग तक का काम कराना पड़ सकता है। अगर कभी ऐसा गलती से हो जाए, diesel engine की गाड़ियों में petrol को डाल दिया जाए तो कंबशन प्रोसेस बिल्कुल एबनॉर्मल हो जाएगा। दूसरी तरफ जो डीजल होता है तो वहाँ पे देखिए क्या होता है कि फ्यूल पंप होता है, और जो फ्यूल पंप होता है वही फ्यूल यानी कि डीजल को फ्यूल टैंक से लेता है, खींचता है और फ्यूल इंजेक्टर तक भेजता है। तो जो डीजल है वो फ्यूल पंप के लिए ल्यूब्रिकेंट की तरह काम करता है, यानी कि जो डीजल है वो फ्यूल पंप को क्लीन रखता है, उसे लुब्रिकेट करता है, उसे जाम होने से बचाता है, रस्टिंग से बचाता है। तो ये सब काम डीजल करता है फ्यूल पंप के लिए। अब जो फ्यूल पंप है वहां पे डीजल की जगह अगर petrol आ जाए उस diesel engine वाले गाड़ी में, तो क्या होने वाला है कि जो लुब्रिकेशन है वो बंद हो जाएगा petrol की वजह से। दूसरी तरफ जो फ्यूल पंप है और जो बाकी के पार्ट्स है आगे जाके फ्यूल सिस्टम में, उनका आपस में फ्रिक्शन बढ़ जाएगा, वेयर एंड टेयर बढ़ जाएगा। और अगर जो फ्यूल पंप है उसका वेयरिंग वाला जो पार्ट्स है, जो पार्टिकल्स है, वो फ्यूल इंजेक्टर तक पहुंच जाए तो मैं आपको बताऊं कि फ्यूल इंजेक्टर जो है वो जाम हो सकता है, ख़राब हो सकता है। आसान लफ्जों में कहें तो जो फ्यूल सिस्टम है उसको बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा अगर diesel engine वाली गाड़ी में petrol को डाल दिया जाए। तो ये सब प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा अगर गलती से कभी आपकी diesel engine की गाड़ी में petrol को डाल दिया जाए और आपने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया और गाड़ी को चलाने लगे। ठीक है, वैसे इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए मैं आपको वीडियो में अभी आगे बताऊंगा। उससे पहले हम लोग कंडीशन नंबर टू पे आते हैं कि petrol engine की गाड़ी है और वहां पे डीजल आपने डाल दिया तो क्या होगा। तो इस सिचुएशन में जो प्रॉब्लम है, जो इंजन के ख़राब होने का चांस है वो थोड़ा कम होता है पहले कंडीशन के मुकाबले। कम इसलिए होता है कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो डीजल होता है वो लेस वोलेटाइल होता है। तो अगर petrol engine की गाड़ी है उसमें carburetor सिस्टम है तो carburetor के अंदर में जब डीजल जाएगा petrol की जगह में तो डीजल चूंकि लेस वोलेटाइल होता है इसलिए डीजल जो है वो हवा के साथ carburetor में मिक्स नहीं हो पाएगा। air और डीजल का एटोमाइज्ड जो मिक्सचर है वो नहीं बन पाएगा और इस वजह से इंटेक स्ट्रोक के टाइम पे इंजन के सिलेंडर के अंदर में सिर्फ और सिर्फ हवा जाएगा। हवा जाएगा तो कंबशन स्ट्रोक होगा ही नहीं क्योंकि फ्यूल नहीं होगा। एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि गाड़ी का रनिंग नहीं हो पाएगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर कभी क्या हो कि जो हमारा इंजन है वो बहुत ज़्यादा गर्म है, उस सिचुएशन में क्या होगा कि petrol engine में इंटेक मैनिफोल्ड का टेम्परेचर बढ़ा हुआ, carburetor भी गर्म हो, तो इस सिचुएशन में चांसेस है कि जो हवा है और जो diesel है वो मिक्स हो जाएगा और इसका जो एटोमाइज्ड मिक्सचर है वो इंजन के सिलेंडर के अंदर में जाने का चांस होता है। लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम आने वाला है auto इग्निशन टेम्परेचर के वजह से। मैं आपको बताऊं कि जो petrol होता है उसका auto इग्निशन टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है, 280 से लेकर 290 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। Diesel का auto इग्निशन टेम्परेचर कम होता है, 230, 240, 245 डिग्री के आसपास होता है। आसान लफ्ज़ों में कहें तो auto इग्निशन टेम्परेचर एक ऐसा टेम्परेचर होता है जहां पे फ्यूल को जलने के लिए, यानी कि petrol या फिर diesel को जलने के लिए किसी एक्सटर्नल एनर्जी सोर्स का ज़रूरत नहीं होता है, यानी कि स्पार्क प्लग से निकलने वाले स्पार्क, चिंगारी, किसी का ज़रूरत नहीं होता है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि diesel का auto इग्निशन टेम्परेचर जो है वो कम होता है और अगर air और जो diesel है वो petrol engine के अंदर में चला जाए तो वहाँ पे प्रॉब्लम ये आने वाला है कि स्पार्क प्लग से स्पार्क निकलने से पहले ही हो सकता है कि जो air और diesel है वो एबनॉर्मली जल जाए, नॉकिंग का प्रॉब्लम आए, डिटोनेशन का प्रॉब्लम आए और ये सारे प्रॉब्लम भी क्या करेंगे, इंजन के सिलेंडर के अंदर में जो पिस्टन, जो कनेक्टिंग रॉड है, इन सबको नुकसान पहुंचाएंगे। और हो सकता है कि अगर diesel engine, petrol engine के अंदर में अगर आपने diesel डाल दिया तो हो सकता है कि गाड़ी आपका रनिंग हो, गाड़ी चलने लगे, लेकिन फिर आपको पावर नहीं मिलेगा, स्पीड नहीं मिलेगा और आपका जो इंटेक सिस्टम है वो सबको नुकसान होने वाला है, स्पार्क प्लग को भी नुकसान होने वाला है अगर ये दूसरा सिचुएशन आ जाए। और अगर जो petrol engine है वो फ्यूल इंजेक्टेड है तो मैं आपको बताऊं जो कंडीशन वन में मैंने आपको जितना भी नुकसान बताया वो सब आपको petrol engine fuel इंजेक्टेड है वहां पे देखने को मिल जाएगा। अब ये तो हो गया सिचुएशन कि क्या-क्या नुकसान हो सकता है। अब मैं आपको बताऊं कि इस सिचुएशन को आपको कैसे डील करना चाहिए। सबसे पहले अगर आपको तुरंत रियलाइज़ हो जाए तो आप अपने गाड़ी के इंजन को स्टार्ट मत करो, बिल्कुल मत करो। अगर आपने स्टार्ट कर लिया है और पहले से जो करेक्ट फ्यूल है उसका अवेलेबल होने की वजह से आपकी गाड़ी रनिंग में आ जाए और आपको बीच रास्ते में रियलाइज़ हो कि आपने गलत फ्यूल डलाया है तो आप उसी टाइम उसे रोक दे, बिल्कुल नहीं चलाए। सिंपली आपको करना यह है कि आपको अपनी गाड़ी का जो फ्यूल टैंक है उसे पूरी तरह से क्लीन कर देना है। अगर diesel engine है तो जो हमारा फ्यूल लाइन है उसे क्लीन करना है, जो इंजेक्टर है, जो फ्यूल पंप है, इंटेक मैनिफोल्ड है, इन सबको आपको क्लीन कर देना है। अगर petrol गाड़ी है तो carburetor और जो इंटेक सिस्टम है, जो फ्यूल सिस्टम है, जो फ्यूल लाइन है, उन सबको फ्यूल टैंक के साथ क्लीन कर देना है। अब यहाँ पे एक सवाल आता है जो कि आप लोगों को कंफ्यूजन होगा कि क्या होगा अगर हमने फ्यूल लाइन तो क्लीन कर दिया, फ्यूल टैंक तो क्लीन कर दिया, लेकिन इंजन के सिलेंडर के अंदर में तो चला गया है गलत फ्यूल। तो मैं आपको बताऊं कि एक स्ट्रोक के टाइम पे बहुत ही कम फ्यूल इंजन के सिलेंडर के अंदर में जाता है। वो अगला जैसे ही रोटेशन होगा तो वो जल जाएगा, डिटोनेशन हो जाएगा, नॉकिंग हो जाएगा, जो भी हो जाएगा, उससे बहुत ज़्यादा आपको फ़र्क नहीं पड़ने वाला, बहुत दिक्कत नहीं होने वाला है। तो फ्रेंड्स ये था एक कंप्लीट डिटेल वीडियो कि अगर हमने अपने व्हीकल में रॉन्ग फ्यूल डाल दिया तो उससे क्या-क्या नुकसान होगा और आपको क्या करना चाहिए।
I am sure आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.